देश का टलिकॉम सेक्टर लगा थार आके पड़ रहा है। देश की दो बड़ी टलिकॉम कमपनिया पहले 2G, फिर 3G, 4G और अब 5G नेटवर्क लोगों तक पहुचाने के तयारी कर रही है। इसके लिए देशी कमपनी भाती एरटल और राइन जियो के बीच कांटी की टककर भी चल रही है। इसके लिए एरटल का एक्सिलेंट कंसिस्टेंस क्वालिटी स्कोर 56 लोग शेपीज की रहा। बहतर सर्विस के मामले में एरटल का ग्राफ पिछले कुछ महीनों से लगातार बढ़ता ही जा रहा है। हाला कि बेच की सबसे बड़ी टैलिकॉम कंपने राइन जियो टुटेला के छे टेस्ट में से सिर्फ एक में ही बहतर पो दर्शन कर पाई। जियो कुल कवरिज के मामले में एरटल और वोड़ाफ ओन आईडिया को पचाड़ का पहले नमबर पर रही। टैला ने कवरिज के लिए जियो को 545 स्कोर दिया। कवरिज के मामले में बियेशनल 316 स्कोर के साथ सबसे पीछे रही। बियेशनल 3G सर्विस पर ज्यादा डिपेंड रहा है। इस खेलाबा वोड़ाफ ओन आईडिया में 5.2 MS की आउसर्थ अपलोड स्पीट के साथ अपलोडिंग कैटिगरी में सब सुपर रही। एड़ 4.5 MS की आउसर्थ अपलोड स्पीट के साथ दूसरी नमबर पर रही जबकि जीओ इस कैटिगरी में फीसरे इस्थान पर रही। टुटेला ने रेपोर्ट के लिए भारत में स्मार्टफॉन से ली गई तीम दिशमलों 1 करों से ज्यादा स्पीट और लेटिंसी टेस्ट का मोले अंखन किया। टुटेला की लेटिस्ट स्टेट अफ मोबाइल एक्स्पीरियंसिंग रेपोर्ट के साफ से टेलीकॉम ऑपरेटर एटल की कोर कंसिसेंसी क्वालिटी फिरासी दिशमलों साथ फीज दिलाई इसमें वेब ब्राउसिंग, एसडी वीडियो स्ट्रीमिंग, सोशल मीडिया पर पोटो शेयर करना जैसी दूसरी डेली एक्टिविटी शामिल है